जो बीज़ी आजाओ, हम लोग बात कर लेंगे नीचे, आरे तरी बात कर लेंगे नीचे, मैं मरने वाला हूँ, मेरी बीबी मुझे चोड़ के चली गई, यह मैं जीना नहीं चाहता हूँ, आप लोगो क्या हाँ चोड़ता हूँ, मुझे बचाने की कोशिश भी मत करो, उस दिन एक्जाम हॉल में लड़की को देखा था ना, अरे मैंने बोला था ना, अरे बाजो में बैठकर कॉपी कर रही थी, वो लड़की, वो यही है, मैं बहुत देर से आप लोगों को इंतिसार कर रहा हूँ, मैं अपनी बीवी से आखरी बार फोन पे बात करके, यहां से कुद के मर जाओंगा, है, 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 ना, है, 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 ह और तुम पागलों की तरह बगवास कर रहे हो तुम्हें उसे नीच उताने के बारे में सोचना चाहिए वो गिर गया तो उसकी जान चली जाएगी बार बार टीवी में कहता रहता है ना लेडीज और जैन सीक्वल है तुम्हीं जाकर क्यों नहीं बचा लीती मैंने स्कॉट प मैं नाजते रहे हैं वो देख करो ब्रदर तुम उपर मत चलो मुझे बचाने की कोशिफी मत करना यह ब्रदर तुम अगर एक इस्टेप और उपर चाहे तो मैं ऐसा खूँगा रुको मैं भी उपर आ रहा हूं दोनों मिलकर कूदेंगी तुम क्यों मरना चाहते हो लाव फेल्योर ब्रदर उन लोगों में यूनिटी अच्छी होती है लेकिन लड़कों में ऐसा नहीं होता है ब्रदर एक लड़की पर जाता है तो इमेडियेट ले उसके पीछे हमारे जैसे सौ लड़के पढ़ जाते हैं लेकिन एक लड़के का पुछ रहे हैं ब्रदर मुझे डायवर्ट करने की कोशिश मत करो अब हाड़ में तेरा ना इसले तो मैंने कहा था हम लड़कों में यूनिटी नहीं है ठीक है तु कुछ मत कहे वन टू-टू-ट्री काउन करो मैं पूच जाता हूँ काउन ब्रदर काउन ब्रदर काउन ब् तु भी अर्फ ब्रदर से रहें है और अ मैं तो बज गया इसी आटाओ कूट के कुछ फाइदा ने प्रदर सिंगलारा चाहिए उतर जाओ ब्रदर उतर जाओ परिवाइदा नहीं है जब आजाओ कम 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 हम लब कोई और चगह ढूंड लेंगे कम और सब्सक्राइब अच्छी लगी जब भी फ्री हो तो पुलिस टेशन में आकर मिलना ठीक है सर जरूर कीड़ एक बाइट देंगे सब वन सेकना आप आओ ना मैडम अगर मैंने इतना रिस्क लेकर उसकी जान बचाई है तो यह सिर्फ इन की वज़े से मुझे इनी की वज़े से हिम्मत की मोटिवेशन मिली है सो हम सब की तरफ से थैंक्स टू मैडम ओके ना थैंक्यू सो मज़ अरे यार हम टीवे में दिखने वाले चल जल जल दी घर कर बताते हैं क्यामरे के सामने मुझे क्यों खीच कर ले आए आपकी पबलिसिटी के लिए टीवी वाले चुप रहे टीवी देखकर अगर मेरे घरवालों ने मुझे कुछ कहा ना तो सीधे तुम्हारे घर पहुंच जाओं हुँ यह घर प्या के मारने वाली है क्या तेख यार वार से शुरू होने वाला प्यार बहुत वंडरफुल होता है बस तु देखता जा टीवी देख रही हो ना हां वो बेलकुल पर गई है यहां आरी हूं आरी हूं मैं फिर से तुम्हें कौल करती हूं यहां यहां बात करो कि एक मिनट दाधी मा से बात कीजें पर क्या बात करो रूँ मैं बोलिये क्या बात है हलो कौन है जानवी बोल रही हूं हाई जानवी कहा हो तो मैं तो दरसल वह मैं तो में मारने नहीं आ रही हूं बोलो ना कहा हो clique और विजन अगर में फ्रेंट की शाधी है तो उसी के रेसेप्शन पर आया हूं अबे कमीनो सेल्फी क्यों लेते हैं पता है तुम लोग हम हलो छालो हम हम वन सेकड बोलो रमेश एक मटब अभी दिखता हो तो में को में इक सेल्फी ले सकता हूं यह थैंक यू थैंक कूल्फी से ठंडक लेने के लिए यह सेल्फी तेकनॉलजी बनी है तुम जैसे बंदरों के साथ गाल रगड कर लेने के लिए नहीं तु सूपब है यार एक छोटा सा मैटर है मेरे पहचान की एक कुलफी तेरे साथ सेल्फी लेना चाहती है कुलफी? येस का है? वो देख, वो रही सेल्फी लेना है तुम्हें सेल्फी? घर में आओ सेल्फी कैसे लेते हैं सिखाती हूं दुम्हें मज़ाइक कियाता मैना आ पता है पता है सब पता है मुझे शाम को एक साड़ी लेके आता हूं एей हम दोनों की सेल्फी छोड़ो क्या कर रहियो? यहां तुम्हारी माँ है अच्छा तुम्हें घर पे बनाती हूँ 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 हुआ यह किस लिए उस आटो ड्रावर को बचाने के लिए ओ थैंक्स अब बाइद वे उस इंटर्वीव को देखर तुम्हारी फैमिली कैसे रियक्ट की ओ वो उन्हें लगा कि मैंन नहीं उससे बचाया है और मेरी तारीफ करने लगे हैं सब कुछ ठीक है ना कि टिनर हो गया क्या डिनर देखो जो कुई रिस्प्शन में आता है तो फंक्शन कैसे वह पूछता है और आपने डिरेक्ट फूर के पर में पूछ लिए बहुत आगी की चीज़ें आप पैदा ह घरमें बड़े लोग पैदा हो सकता है वो क्या है ना बच्चा बबकी तरह स्ट्रोंग पैदा हुआ है तो इन दोनों में से आप कौन सी है ओ वैसे देखा जाये तो मैं बच्पन से ही काफी उसका रीजन यह है कि मेरी मॉम बहुत शाप है प्र आपकी पिता जी किमहारे ज लब दिखने में तो क्लेवर दिखते हैं पर कोई काम के नहीं है हलो आई मीन चल कपट ना रखने वाला दिल का बिल्कुल साफ तुम कह रही है तो मुझे ये गाली से भी अच्छा ही लग रहा है चलो कोई बात नहीं ठीक है मैं चलती हूँ जानवी फ्रेंड्स एक बात सुन लो फ्रेंड की नाम पर अगर मुझे लाइन मारोगे तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा अगर फ्रेंड्शिप करना चाहते हो तो फ्रेंड बनकर ही रहना होगा और तुम अगर मुझसे फ्लोड करना चाहते हो तो वो भी ओपन लिकरो तो फ्रेंड बनना है या फ्लॉट करना है क्या करो टाइम ले एक दिन का मुझे एक दिन का टाम चाहिए एक दिन वो क्यों 24 आज में पता चल जाएगा ना ओके चलेगा बाइए बेटा चाहे हां थैंक्स अंटी अच्छा मेरी जानवी में तुम्हें ऐसा क्या पसंद आया जानवी में मुझे क्या पसंद आया बोले तो मैं सब कुछ ओपनली बता दाओ आउंटी ये ग्लास छोटा है और आपने इसमें चाय भी थोड़ी सी ही दी है देखा आपकी सोच कहां तक चली गई परिवार को ऐसे ही चलाते हैं आउंटी मैं अंकल की तरह हूँ पैसा बेकार में खर्च करता रेता हूँ लूज एंड है कोई परवा नहीं है लेकिन वो जानवी बिलकुल आपकी तरह है बहुत ब्रिलियंट अगर मेरी लाइफ में जानवी की तरह कोई लड़ी आ जाए त तुमने कहा तुम उससे एक दो बार ही मिले हो फिर तुम उसके बारे में क्या जानते हो जानवी के बारे में मैं क्या जानता हूँ मतलब वो अंकल बीस साल तक आपने उसे पैदा करके बढ़ा किया उसका सीक्रेट आपको पता नहीं है लेकिन मुझे सब कुछ अच्छे से पता है क्या पता है अपनी जानवी के तीन बैंक लोन है अंकल उसने मेरे साथ ही तो एक्जम दी थी यह बात अंटी भी बहुत अच्छे से जानती है अंटी मुझे तो ऐसा उसने कभी नहीं बताया और यह फोटो देकर आप कंफ्यूज हो गयें क्या एक्चुली यह फोटो भी अपनी जानवी ने ही रेडी करवाया है अंकल वैसे आपको बता दूं किसी और की बाड़ी में अपना फेस लगा कर लाइटिंग के साथ क्या मैनेज किया है अंकल इतनी इंटेलीजनसी और कहा अपके बर्में अंकल आपकी बेटी की भाशा में बोलू तो आप एक तुमांगी है अंकल दिखने में बहुत बुद्धिमान तो लगते हैं मगर एक्चुल ऐसा है नहीं क्या नहीं अंकल मतलब कोई छलकपट नहीं यह बताना चाह रहा हूं अंकल बेटा एक और चाह दू हां दे दीजे आंटी लगता है आंटी को मैं बहुत पसंद आ गया हूं अगर तुम्हें अपने डैडी की जॉब मिली तो सेलरी कितनी मिलेगी वो तो मिनिमाम थर्टी थाउजंद रूपीज चोटा सा पेट दर्था सर बस चेक अप करवा कर कल ड्यूटी चान कर लूँगा सर फोन यहां दीजे डॉक्टर ने आपको रेस्ट करने के लिए कहा है न ठीक है तो फिर मैं रिजाइन कर देता हूं देखे न आपके पस दो आप्शन्स हैं या तो अपना ख्याल रखी या फिर मां को डिवोस्त देदीचे तो तुमने सही कहा है किस भगवान का है शेड़ी का है जी कि अजिए पर यह करके मेरे पापा कुमार तो यह तुमने है क्रिश्नमूर्थी नाम के कॉंस्टेबल पेट दर्द की वज़े से भरती हुए लेकिन ट्रीटमेंट करते समय डॉक्टर की लापरवाही के वज़े से उनकी ओपरेशन थियाटर में मृत्यू हो गई इस लापरवाही को संग्यान में लेते हुए पुलिस ने हॉस्पिटल के चीफ डॉक्टर के खिलाफ केस दर्ज किया है और जांच में जुटी है झाल आपके दया है भाई दामोदर सर ने कहा था ना वो यही है नमस्ते सर रवी तुम ज़रा बाहर जाओ जी भाई आप खड़े क्यों है बैठिये ना हाँ सर सीधी तरह बोलिये बात क्या है सर मरने से पहले मेरे पिताजी ने पूरी जायदाद मेरे और मेरे भाई के बीच शादि-hदी बांट दी सर मैंने अपने हिस्सी की सारी जायदाद अपने फ्रेंट के भरोसे बिजनेस में लगाया लेकिन घाटे में चला गया हूँ सर, पूरी जायदा तो खो ही चुका हूँ, सर पे गाउवालों का करजा भी हो गया है, हमारा एक पुछ तैनी घार है सर, अगर हम उसे बेच देंगे तो मैं सारा करजा उतार दूगा सर, नगर मेरा भाई मुझे वो बेचने नहीं दे रहा ह सर, कहना क्या चाते हो मैं समझ नहीं रहा, एक पैसा नहीं मिलेगा, मैंने वो घर बेच करजा नहीं चुका है, तो मेरे पास अपने परिवार के साथ आत्मत्या करने के अलावा और कोई चारा नहीं बचेगा, मेरे भाई में थोड़ी सी भी दराम आया नहीं है सर, मुझे और कोई दूसरा रास्ता नहीं दिख रहा है सर, बैग में कितने पैसे हैं, आपके कहें बताविक इसमें 10 लाक रुपे सर, दियान रखेगा सर, मेरा नाम बाहर ना आने पाए, सर, उसको खतम कर दिया ना, अभी तक तो नहीं, आज रात का महुरत है, आप अपना फैसला तो नहीं बदलोगे ना, अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है सर, एक बार फिर से पूछ रहा हूँ, सोच समझ कर फैसला लिया है ना, किसी तरह का डाउट नहीं है ना, आपके भाई को मार दूँ, देर क्यों कर रहा है सर, उसे मार दीजे, अब का, ठीक है, काम होने के बाद फोन करता हूँ, सर जी, आपके छोटे भाईनी आपको मारने के लिए 10 लाग रुपे दी, आप 50 लाग रुपे दे दो, मैं उसे मार देता हूँ, हलो कौन? हलो सर, मैं गंगा वरम से बोल रहा हूँ, वो गजबुआ वाला बालू है ना, उसे देने वाले पैसे अगर शाम तक तुमने नहीं लोटा है ना, तो सुन ले, तेरे घर में कोई जिन्दा नहीं बचेगा, मैं दुबारा हूँ, वो गजबुआ का बालू अपने आदमी से फोन करवा कर, मुझे धंकी दे रहा है सर, कल साम तक पैसे नहीं दिये तो जान से मार दे का कह रहा है, मुझे बहुत डर लग रहा है, सर, वो बालू ज़रा खतरनाक आदमी है, आप किसी तर से मुझे बचा लिजे सर, आप एक का सामिली के साथ सब्तगिरी लॉज में चले जाए है, सेफ्टी के लिए मैं अपने आदमियों को वहां भेज़ता हूँ, है, निकल, आप लोगों को डरने की जरुवत नहीं है, भाई, ये लिजे, खाना खाके रिलेक्स हो जाई है, मैं बाहर ही हूँ, कुछ जरुवत काल करना, ठीक है, ठीक है, राजकुमार नाम के एक बिजनस्वेन ने करजे की वज़े से अपने खाने में जहर मिलाकर कर राग को द्वारेका नगर के सत्यगिरी लॉज में पूरे परिवार के साथ आत्महत्या कर ली, पुलीस केस की चानवी में लगी हुई है, सर्ये 25 ला साथ करोड की प्रोपर्टी, आपके छोटे भाई ने कहा था, आपको मार दिया होता तो ये साथ करोड की प्रोपर्टी उसे मिलती, ये 25 लाग हाप ही रख लीजे, इसके बदले में हम इस प्रोपर्टी को आपस में बांट लेंगे, सब लोग एविडेंस छोड़े बिना गलत काम करते हैं, लेकिन मेरी एक बहुत बुरी आदत है, मैं कोई भी काम एविडेंस की बिना नहीं करता, जेल तो मेरे लिए मेरा घार है, और आपके लिए, आपने अपने भाई को मरवा दिया है, ये क्या कि आप अरे यार, ये प्रोपर्टी खरीदोगे क्या, इस पर बहुत गडबर है, ये अपने को नहीं जमेगा, तो फिर दूसरी खरीद लो, अरे ये दस करोड की प्रोपर्टी है, अरे तो क्या हुआ, कोशिश करेंगे, तो सब कुछ खरीद सकते हैं, फिर भरोसा रहना चाहिए, ये सब मिलेगा, रुपिया कमाएंगे, कार, बंगला देकर, अमने सेटल हो जाएंगे, क्या हो बिटा, लाख, लाख क्या बकरे हो तुम लोग, शम्शाद में सेटल होने का समय है, लाइफ में नहीं, तुम सब की चाहे में एक एक चमच शुगर डाल दिया जाए, तो यही सेटल हो जाओगे, निकल दो, एई, ग्लास रख के जाओ, चल जल्दी रख, ठीक है बेटा, देखने में वो तुम्हारे बाप की तरह दिखता है, और तुम हो क्यों उतनी बेज़ती से उसे बात करें, मेरे बाप के जैसा नहीं सर, बाप ही है मेरा, तीस साल से देख रहा हूँ सर, घर और चाय के दुकान के सिवा कुछ नहीं आता है इसे, अभी भी लाइफ सेटल की बात करता है, अगर पहले लाइफ सेटल किया होता तो हमारा ये हाल नहीं होता सर, सर, यह लोग यहाँ चाय पीने नहीं आते, आंडी को घूर दिया आते ह महेश, क्या होगा तुझे? अपने सूरिया को वहां मार्केक में कोई मार रहा है कौन मार रहा हुसे? ठाइब भाई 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 वह पर आते हैं चखडा क्यों करते हैं आई ज 늘 नहीं आते हैं खर फिर यह जाँ था जाँ हिए आए आए लो को जै यह लो को जै प्रीज हो जो को जह प्रत गजभ दोगह दोग दो जय कोगह चरो दो आए आए यह अट यह आए ्टुझगष पयाग! पयाग! आपना आप को भाइस हमाज़ इंख झाल झाल ज़ तो इससे छूट नहीं पाएगा, इसकी पकड बहुत मस्बूथ है प्रॉब्लम हाथ उठाने से पहले पूछला चाहिए था तेरे पे कोई हाथ उठाएगा, तुम्हें चुप रहूंगा, तुम्हें चुप कर, मौका मिला तो बस लड़ते रहता है मेरे चाचा है न, इन्होंने ब्याज पर इससे तीन लाख रुपय कर जा लिया था, अभी तक तो ब्याज जी आठ लाख रुपया भर चुके हैं, और दो महेने से पैसे नहीं दिये हैं, तो वो आकर घर को अपने नाम पर करवाने की धमकी दे रहा था तुम अपना घर मेरे नाम पर लिख दो, लाख आगर दे रहे हैं, बस यहीं घर ही तो रहे हैं, दया की जमाने, इनको ऐसे नहीं छोड़ सकते, पोलिस टेशन लेकर चलते हैं आपको सर बुला रहे हैं, चाचा चलिए, सर बुला रहे हैं, सुन मैं भी आता हूँ, तु यहीं पे रुख, मैं जा कि आता हूँ, अरे आता हूँ לא, तेरे हाँ चोड़ता हूँ यार बिलीज, मैं उन्से बात करता हूँ तो थोड़ा शान्तर da, आए चाचा आईये चाच नमस्ते बैठिए नमस्ते सर देखो सुर्या कानून के हिसाब से तुम्हें ऐसा नहीं करना था तुम्हारे पिदा जी को जानता था इसलिए छोड़ रहा हूं है साइट से कोशिश कर यार साइट चुप रहा है ऐसा लोगों को अंदर डालकर न की धुलाई करनी चाहिए तब यह समझेंगे चुप करना यार क्या कर रहा है पट्टी उस तरफ क्यों लगा रहे हैं हड़ी तो इस तरफ टूटी है ना कहीं एक सरे में उल्टा तो नहीं देख रहा हूं अच्छा उसने आपके चेहरे पर मारा तो यहां की हड़ी कैसे टूटी है उसने तो चेहरे पर ही मारा है लेकिन उसके साथ आया था ना उसका फ्रेंड उसने पकड़ लिया था बहुत जोर से पकड़ा था अच्छा हुआ कि उसने ऊपर पकड़ा साब नीचे पकड़ ले अगर हम उससे ब्याज का पैसा वसूलते तो बात कुछ और थी अभी उससे बदला लेने के समय उसे दो गुना ज्यादा रुबाव दिखाना होगा यह यहां क्यों आया है आपकी दूसरे साइट के अभी बच्ची है ना किससे मिलना है तुम्हें मुझे सर से मिलना है भाई आप ही बात करो इससे मैं सामने रहूंग तो जान से भी मार सकता हूँ सही बात है भाई सैव्टी बहुत जरूरी है ठीक है भाई मैं जररा बाहर से आता हूँ भाई मैं जाओंगे तो तो तुमेरी कुर्सी बेख़ेगा इण yah भाई, नमस्ते सर, क्या बात है, यहां किसलिए आये हो, सर, सॉरी सर, मेरा फ्रेंड मुझसे बहुत प्यार करता है, इसलिए उसने चगड़ा किया, वो गुसा करता है, लेकिन दिल का बहुत अच्छा है, सर, आपको जो पैसे देने थे, वो पूरे ब्याज के साथ इसमें है, यह लो, रख दो इसे, यह मेरे पिताजी का रेटार्मेंट का पैसा है, मेरी वज़े से कोई तकलिफ होई हो तो, सॉरी सर, यह सब दिल में रखकर, मेरे दोस को कुछ मत करिएगा, प्लीज सर, अगर तुमारी यह तरह, तुमारे फ्रेंड का दिल होता ना, तो तुम्हें यह आने के जरुवत ही नहीं पड़ती, जाओ, आरहा, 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 जा रहा है, भाई, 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 बाई, सॉरी भाई, कब से देख रहा हूँ, आप उच पर बहुत गुस्सा है, मुझसे और मेरे दोस से अंज्जाने में गलती होगे, माफ कर दो ना, प्लीज तोड़ दिया भाई ठीक है थैंक्स भाई कम से कम आपने तो हग दिया अब मेरा दिल शांथ हो गया मैं चलता हूं भाई मैं भी गया भाई सेम प्लेस सेम प्लेस तेरे फ्रेंड ने उस गुंडे की पुलिस कम्प्लेंट करने के लिए तुझे पुलिस चेशन बुलाया तो तु उसके साथ फॉरन चला जाएगा क्या मैंने कितनी बार कहा है उसके पीछे मत गुमा कर बाप रे सुभा सुभा क्या परिशानी है मा मैं उसे इतना याद नहीं करता लेकिन तुम उसे रोजियात करती हो अरे उसने कौन सी इतनी बड़ी गलती की है क्या गलती है तुझे नहीं पता तेरी बहन को स्कूल में उसने लव लिटर दिया था पता है न? पता है तो तुमने भी क्या किया जानता हूँ तुमने उसकी पूरी फैमिली को रोड पे लाके उनका कचरा किया तुम्हारी बेटी की गलती है उसके प्रपोस करते ही नो बोल देती तो वो कुछ नहीं करता लेकिन मेरा फ्रेंट बने के बाद उसने तुमसे सौरी कहा कि नहीं के लिए मां अब तेरे मेरे पीच में जखड़ा हो जाएगा मैं जो काम करता हूं ना वो खाना पकाने काम नी कैट्रिंग है वाट इसके साथ गुमेगा तो जरूर कुछ बुरा होने वाला है मुझे पता है मेरा भी सुकुमार फिल्म के हीरो की तरह एक बटरफला एफट की सब अच्छा होगा ऐसा मेरा सिक्संस कहता है अच्छा शगुन है तेरी डॉक्टर की पढ़ाई पूरी हो गई है तो फिर अब तो कॉलेज कौन सी पढ़ाई करने के लिए जा रही है वह अभी तक तो मैंने सिफ MBBS किया है इसमें बुखार के लिए सरदर्थ के लिए पैर के लिए इंजेक्शन देना गोलिया देना बस इतना ही होता है मगर अब मैं जो पढ़ाई कर रही हूं वह है MS in Cardiology उसका मतलब मतलब समझे सड़नली आपको हार्ट अटैक आगया हो तब आपके छाती को काट कर आपके दिल को बाहर निकार उसको आपरेशन करना ने चला फोन रख बाई मां ए दो पर को लंच टाइमें बुआ को फोन करना मत बूलना मेरी बात हो गए है बुआ से 500 रुपय देना एक त इसले आपते तो पचास लिया था ना पहली तारीक का अलग ब्याज 15 तारीक के बाद अलग ब्याज मन्त हेंटिंग में अलग ब्याज चाहिए कि नहीं चाहिए इस मैंने में 31st ए 400 ब्याज है ले लो पांसो के लिए 400 रुपय ब्याज लगाईगी पूरी जायदाद ही ले तब तुम कौन हो तुम्हारा कैरेक्टर कैसा है यह कुछ भी मुझे पता नहीं था इसलिए देखो अनू अगर हमने प्यार किया तो मेरी फ्रेंडशिप के इंसल्ट हो जाएगी और अनू मेरे लिए फ्रेंडशिप ज्यादा इंपोर्टेंट है इसी आटिटीट की जैसे मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ अनू समझा करो यह वकाउट नहीं होगा जो भी प्रॉब्लम होगा मैं संभाल लोंगी अब ही अगर तुमने मुझे मुझे मना कर दिया तो तुमने फिर से मुझे प्रपोस किया है कहकर तुम्हारी फ्रेंडशिप ही वह सता हमारे बताते ही वह मां को बता देगा भाई या तो हमारी प्यार को एक्सेप्ट कर लेगा लेकिन मां के बारे में सोचती हूँ तो टेंशन होता है अरे आज सुबहे तुम्हारे नाम से मुझे डाड रही थी अहई अनू तुम अपने बहाई को अच्छ से जानती न लेंगे ठीक है दस दिन रुप जाओ मैं बता देती हूं कि संभन कर जाना शांग को मिलते हैं अरे यार कहा है तू बस ओन्द वे हूं यार पार्च मिन में पहुंच जाऊंगा कि संभन के और दुले मियां हां शादी कब तुम्हार को कियो बाई कब है शादी कर रहा है इससे दे दिया ना हमसा पाज नहीं पड़ेगा भूलना मत अब अगर पीनी है तो आना ही पड़ेगा कोई भाना भी नहीं है ठीक है अपना ब्रेंट लेकर आजाएंगे नोट कर शा इसकी फुल क्या फुल तेरी शादी है बेर एक वोड का फुल नाइटी से क्या होगा इंक यह आप लेकर दो फुल बॉटल और मेरे लिए एक सोड़ा लिक्ट दो नो चल जाएगा अरे एक बार में शबकर डिसाइड कर लो ना हमें 11 बचे तक वहां पुछ रहा है चल अब आप वही ओर्डर ले लो थैंक्यू सर कहां तक पढ़ाई की है एंबीए सर इतनी पढ़ाई के बाद क्याटरिंग काम क्यों ऐसा कुछ नहीं सर तीन बैंक का लोन बचा है लास्ट सेमिस्टर दो सब्जेक्ट क्लियर की हैं अभी एक सब्जेक्ट बैलेंस है मंडे को एक्जा क्यों बैटी पूजा हो गई हां हो गई सर इस गनेश जी को अब में टेबल पे रख दूँ हां सर यहां भी राजी है हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है सम्झे का भाना बचा हुआ है 油 Deil 23 23 क्या है? नहीं मालू नहीं मालू कि क्या कर रहे हो अपनी जगा पेजा मैं बहुत ज्यादा स्टेक्ट हो मेरी आखो में सी सी टीवी कैमरा है अगर तुम इस तरफ देखोगे तो मैं तुम्हें बाहर निकाल दूगा तुम साफधानी से लिखना बेटी ने तो वह सारा देख लेगा ठीक है सर सुनिये मेरा पेपर दो ठीक है सोरी सर अगर कोई देखकर लिखना चाहता है तो देखके लिख लेए खोई बात नहीं बहुत हो गया पेपर दो यह उसार पेपर है यह पेपर मेरा है सर यह लीजे सर लीजे ना पूरे क्लास में मेरा पेपर डिस्ट्रिब्यूट हो रहा था आपके सामने यह सारे लोग कॉपी कर देखके लिखेंगे तो ना मतलब तुमने उसमें गलती तो की ही होगी तुम्हारा पेपर आजडर्स कॉपी कर लेंगे इतने बेवकुफ लगते हैं ना देखो बॉस फिल इन दे ब्लैंक्स में दो तीन मिस्टेक करके ही लिखते हैं हम हम हन्रुड में से हन्रुड माक्स की एक्स्पेक्टेशन नहीं रखते हैं हमारे लिए 70-80% काफी है कमाल है गलत चीजे भी आप इतने हिम्मत से कैसे करती है इस सोसाइटी में गलत करने के लिए हिम्मत की जरूरत नहीं है गलत ना करने के लिए हिम्मत की जरूरत है समझ गए ना बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब झाल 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 विमली के गुना को दिया जागा तो वो कर लेगा ना भाई ये लोग औल्रेडी विमली के गुना से ही मिलकर हमारे पास आये हैं ये काम उतना आसान नहीं है ये मडर भी हम एविडेंस के साथ ही करेंगे क्यों भाई? उस एविडेंस से हम लोग पचास करोड की डिमांड करेंगे पचास करोड? ओडिटर के पास उतना पैसा कहां से आगा भाई? एए इस ओडिटर के पास मरे हुए मिनिस्टर गुविंद स्वामी की बेनामी प्रपरटी है सौ करोड के उपर की ब्लैक मनी इसके पास ही है यह मिनिस्टर की फैमिली को भी नहीं पता आप कमाल है बाई टेरी बीवी का फोन यहां बैटा हो समझ जाएगी तो बहुत मारेगी भाई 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 थोड़ी देर के लिए सालेंट हो जाएए थोड़ी देर के लिए फ्लीज एड़स्ट किजे इरी सिट्वेशन स्बचे प्लीज ए भाई ठोपना बंकरो ना बीवी का फोन है प्लीज हलो सोना हलो कहां हो तो मभी आफिस में वाइन शॉप में हो ना तो आवाज नहीं आती रात के खाने के लिए क्या बनाना है वो बता हो कियो इतनी मेहनत करोगी आते से मैं कुछ न कुछ लेकर आ जाओंगा खाने के लिए तो फिर डाइपर्स कौन लेकर आएगा बच्चे का पूरी इंडिया में हो जाना तो कितना हो जाएंगा ठीक है मैं चलता हूं यार ठीक है एक बात बदा तो ठीक आट बज़े ही क्यों चला जाता है यह भाई को पिकप करना है यार मुझे तो यकिन नहीं हो रहा है यह वह सच बोलता हो गया चोड़ उसे लेकिन मुझे भरोस नहीं देघने पर फिर फ्रेंट्स पहरता है यह बात भिशيँ हमं को सिर्फ रेंड नी सिखाता है तो फ्रेंट पर भाघटा करना है ओच भाण वह सब छोड़ पहले उसको बोल कि तुछ पर भरोसा है चलता हूं यार हलो क्यों सर आने वाले हो या मैं आटर से चली जाओं पांच मिट में आ जाओंगा थिक से बताओ ना कितना टाइम लगेगा पांच मिट में आ जाओंगा फोन रखो अब तुम जा मैं बाद में आ ठीक है बाए चलो उत्रों बैग दो हूं बाए कल मिल रहे हैं हूं यार एक नाइंटी बोल बोल ना इसकी बात मुझे सुनाई नहीं दे रही तू सुन पा रहा है मुझे भी नहीं सुनाई दे रही आई प्रॉमिस हाँ बोल भाई नन्हे दूले साब करबड हो गई यार क्या हुआ यार मेरी शादी नहीं होगी नहीं होगी मेरी अब पहले बोल तो क्या हुआ अरे क्या बता लड़कियों के बारे मैं ऐसी बात करता है गलत है इस तरह सब के सामने चीकना कोई अची बात है क्या तुम्हारी चीक से दूसरे लोग परिशान हो सकते हैं अकल नहीं है तुम्हारी चीकना हिचकी भूक नीन अच्छा बुरा जनम मरन पदवी मुक्ति यह सब पूछ कर नही वो कैसे आगा पता नहीं चलता कैसे जाएगा ये भी पता नहीं चलता एच पैसो की जरूरत है तुने किससे मांगा है क्या और क्या जरूरत है इसकी मुझसे का होता मैं आरेंज कर देता एई उतना अरजेंड नहीं था यार अगर जरूरत होगी ना तो तुससे मांग लू प्रॉब्लम के चुप रहो के तो भाई से बात करके ऊपर का ट्रिपल बेडरूम तुमारे नाम करवा दूगा ठीक है सर आपके ओफर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बिना एप्रॉबल वाली बिल्डिंग में एडवांस दिया है इससे पहले कोई प्रॉबलम हो पैसा वापस कर दीजिए नहीं तो पूरी बिल्डिंग को सील करवाना ही पड़ेगा देखा बाई तुम बहुत गलत बात कर रहे हो हमसे पंगा लिया तो आप धमकी दे रहे हो क्या सर अपने बच्चों के लिए सिर्फ पाप करने से नहीं चलेगा थोड़ा सा पुन्य भी कर लिया करिये तो फिर ठीक है तुमने जैसा कहा वैसा मैं सबका एडवांस वापस कर दूंगा तुम थोड़ा सा अधान रहना है ओके थैंक्स सर यह क्या मैं कबसे तुम्हारा वेक करेंगी अरे जो भी हो देखो लीशे मैं मरने वाला मेरी बीबी मुझे चौड के चलीका या मैं जीना नहीं चाहता हूँ आप लोगों क्या हाँ चोड़ता हूं मुझे बचाने की कोशिश भी मत कर अदल्गां वे उस मैं बहुत देर से आप लोगों को इंतसार कर रहा हूं मैं अपनी बीवी से आखरी बार फोन पे बात करके यहां से कुद के मर जाओंगा हेलो हेलो कौन है रहे तू तू हलो मैं ही बात कर रहा हूं हलो अरे सिगनल नहीं मिल रहा है यहां मैं तेरा नाम लिखे मरने वाला हूं आज मेरा मरना कनफार्म है अरे यह क्या बोल रहा है यह तो तुम्हें ठीक से सुलाई देगा ही कल तुमने मुझे क्या कहा था है अच्छा मैं नहीं जाओंगा वहां पर किसी की जान जा रही है और तुम पागलों की तरह बगवास कर रहे हो तुम्हें उसे नीच उताने के बारे में सोचना चाहिए वो गिर गया तो उसकी जान चली जाएगी बार बार टीवी में कहता रहता है ना लेडिज जैन सीक्व लेडिज जैन सीक्वल है तुम्हीं जाकर क्यों नहीं बचा लेती मैंने स्कॉर्ट पैनी हुई है नहीं तो अब तक कपकी चड़ गई होती अरे मैं आपके बार में कहरो उससे इंप्रेस करना है कोई आइडिया तो बता दे मुझे मेरे मरने के बाद तु खुशी से रहना मेरे मरने के बाद तु और तेरी माँ पुरे गाउं में नाजते रहा है वो देख अब तुम उपर में चड़ो मुझे बचाने की कोशी भी मक करना है यसा नहीं है ब्रदर तुम अगर एक इस्टेप और ऊपर चले तो मैं अभी उपर आ रहा हूं दोनों मिलकर कुदेंगे तो तुम क्यों मरना चाहते हो लाव फेलियोर ब्रदर उन लोगों में यूनिटी अच्छी होती है लेकिन लड़कों में ऐसा नहीं होता है ब्रदर एक लड़की का ब्रेकप होता है तो एक भी लड़की उसको नहीं द तेरा अरुट इसले इसले में चाहता हूँ जच्छ मत क्ये वन टू गयां करौ मैं कूच्छा था ऑट का उंच ज्ञाँ जब्रदर में कूच्छाताँ है मैं भूण अने जड़ा वॉल्यूम बढ़ाओ यारे टूटूटूटूटूटू प्रदर शिंगत शिंगांव मरन बच गया इसे शुर्या इत्स लगी जब भी फ्रीज पुलिस टेशन में आकर मिलना ठीक है जरूर एक बाइट देंगे सर्व वन सेक ना आप आओ ना मैंडम अगर मैंने इतना रिस्क लेकर उसकी जान बचाई है तो ये सिर्फ इनकी वजह से मुझे इनी की वज़े से हिम्मत की मोटिवेशन मेली है सो हम सब की तरफ से थैंक्स टू मैडम ओके ना थैंक्यू सो मज़ अरे यार हम टीवे में दिखने वाले चल जल जल दी अलो क्यामरे के सामने मुझे क्यों खीच कर ले आए आपकी पब्लिसिटी के लिए टीवी बाले दिखाएंगे वो लोग तो फिर सुपब है ना पूरे शहर में आप फेमस हो जाएंगी नई मेरे घर वाले देखेंगे तो सुचेंगे कि हमारे बीच को चल रहा है ऐसा सुचेंगे तो बहुत ही अच्छी बात है अब मैं आपके घर कारेंगे बात कर दो अरे यार नमबर डबल थ्री, डबल टू, हाँ डबल टू, हाँ ठीक है टीवी देखकर अगर मेरे घर वालो ने मुझे कुछ कहा ना तो सीधे तुम्हारे घर पहुँच जाओं लेंडिन कुई नहीं चलो यह घर पे आके मारने वाली है क्या तेख यार, वो और से शुरू होने वाला प्यार बहुत वंडरफुल होता है, बस तु देखता जा टीवी देख रही हो ना? हाँ, वो बिल्कुल मुझ पर गई है हाँ, मैं भी देखी रही थी लता, चाची लाइन पर है, लो बात कर करके भेज़े ना, हाँ, यही है, लीचे बात कीजि़े, कौन है ओना अरे दादी है, बात करो, हाँ, दादी हाँ, हाँ, आ जाओंगी, एक मिनट दादी, मा से बात कीजिए, मैं क्या बात करूँ मा ? हाँ बूलिये क्या बात है है हेलो कौन है जानवी बोल रही हूं हाई जानवी कहा हो तो और मैं तो दरसल वो ढरो मत मैं तुम्हें मारने नहीं आ रही हूं बोलो ना कहा अगर में फ्रेंट की शाधी है तो उसी के रेसेप्शन पर आया हूँ आपके वही रुखना मैं आघेंड आरे हूं खऴ बाग थे खऴ वाग एंड कियो यार अबे कमीनो चेल्फी क्यो लेते हैं पता तम लोको हम हलो यार तक कि अई मैंटी अब ही दिख preparation को नोको इस तरह दोंगा ने कामीन को कि या थे कि यह थेंग थाइंक्यू, सी यू अगेंग, ऐसी कुल्फी से ठंडक लेने के लिए यह सेल्फी टेकनोलोजी बनी है, तुम जैसे बंदरों के साथ गाल रगड कर लेने के लिए नहीं, तु सूपब है यार, एक छोटा सा मैटर है, मेरे पहचान कि एक कुल्फी तेरे साथ सेल्फी लेना सेल्फी गर में आओ सेल्फी कैसे लेते हैं सिखाती हूं तुम्हें, मजा किया था मैं पता है, सब पता है मुझे, शाम को एक सारी लेके आता हूं हम दोनों के सेल्फी अरे छोड़ों किया कर रही हो, यह तुम्हें गर पे बनाती हूं और छोड़ो ना हाइँ हाइँ यह किस लिए उस आटो ड्रावर को बचाने के लिए ओ थैंक्स अब बाइद वे उस इंटरव्य को देखकर तुम्हारी फैमिली कैसे रियक्ट की ओ वो उन्हें लगा कि मैंने ही उसे बचाए हैं और मेरी तारीफ करने लगे बच गया है सब कुछ ठीक है ना अब टिनर हो गया क्या डिनर देखो जो कोई रिसप्शन में आता है तो फंक्शन कैसे वह पूछता है और आपने डिरेक्ट फूर्ड के बरे में ही पूछ लिए बहुत आगी की चीज़ें आप पैदा होते ही इंटिलिजन थी या बड़े हो बाद इंटेलिजन बनी यह क्या क्या रहे हो कोई इंटेलिजन पैदा कैसे हो सकता है वो क्या है ना घर में बड़े लोग कहते रहते हैं बच्चा बाप की तरह स्ट्रॉंग पैदा हुआ है मम्मे की तरह बिल्कुल शार्प है तो इन दोनों में से आप कौनसी है ओ वैसे देखा जाये तो मैं बच्च्पन से ही काफ इंटेलिजन थी उसका रीजन यह है कि मेरी मॉम बहुत शाप है पिर आपके पिता जी तुम्हारे जैसे हैं मेरे जैसे हम लड़कियों की लैंग्विज में तुम चैसों को टुमांगी कहते हैं तुमांगी मतलब तुमांगी का तो मुझे यह गाली से भी अच्छा ही लग रहा है चलो कोई बात नहीं है ठीक है मैं चलती हूं जानवी फ्रेंड्स एक बात सुनलो फ्रेंड के नाम पर अगर मुझे लाइन मारोगे तो मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगेगा अगर फ्रेंड्सिप करना चाहते हो तो फ्रेंड बन करी रहना होगा और तुम अगर मुझसे फ्लॉट करना चाहते हो तो वो भी ओपेन लिगरो तो एक दिन का टाइम चाहिए एक दिन वो क्यों 24 आज में पता चल जाएगा ना ओके चलेगा बाइ अच्छा मेरी जानवी में तुम्हें ऐसा क्या पसंद आया जानवी में मुझे क्या पसंद आया बोले तो मैं सब कुछ उपनली बताता हूं आटी ये ग्लास छोटा है और आपने इसमें चाय भी थोड़ी सी ही दी है देखा आपकी सोच कहां तक चली गई परिवार को ऐसे ही चलाते हैं आटी मैं अंकल की तरह हूं पैसा बेकार में खर्च करता रहता हूं लेकिन वह चानवी बिल्कुल आपकी तरह है बहुत ब्रिलियंट अगर मेरी लाइफ में चानवी की तरह को एक मिर्ट बिटा तुमने कहा तुम उससे एक दो बार ही मिले हो फिर तुम उसके अंसे जानते हैं चानवी के बारे में मैं क्या जानता हूं मतलब वो अंकल बीस साल तक आपने उससे पैदा करके बढ़ा किया उसका सीक्रेट आपको बतानी है लेकिन मुझे सब कुछ अच्छे से पता है क्या पता है अपनी जानवी के तीन बैंक लोन है अंकल उसने मेरे साथ ही तो एक्जाम दी थी यह बात अंटी भी बहुत अच्छी से जानती है अंटी मुझे तो ऐसा उसने कभी नहीं बताया ओ यह फोटो देगर आप कंफ्यूज हो गयें क्या एक्चुली यह फोटो भी की बाड़ी में अपना फेस लगाकर लाइटिंग के साथ क्या मैनेज किया है अंकल इतनी इंटेलीजनसी और कहां देखने मिलेगी अलो और मेरे बारे में क्या ख्याल है तुमांगी है अंकल मतलब कोई चलकपट नहीं यह बताना चाह रहा हूं अंकल बेटा एक और चाह द देदीजे अंटी लगता है अंटी को मैं बहुत पसंद आ गया हूं अगर तुम्हें अपने डैडी की जॉब मिली तो सेलरी कितनी मिलेगी वो तो मिनिमाम थर्टी थाउजंड रूपीज की हैएं तुम हाट करें हो कुछ नहीं जानवी बस योई तुम्हरे पापा से मिलने आए था मेरे पापा से मिलने क्यों देखो जा नहीं पकटाने में मुझे दो महींद तो?」 ज़ेगा दो महनों में वैसे भी तुम पट्टी जाने वाली हो और उसके बाद तुम मेरे पासा कर मेरे डैडी ने ना कहा है ने ममी ने ना कहा है मेरे फैमिली नाका है अशा बुलदी रहोगी इसलिए मैंने पूरी प्रॉब्लम даже school कर दि अब फैमिली के तरफ से हमें कोई प 10 months, 3 days brother 10 months, 3 days Bro, propose के बाद Propose, मैं भी डर गया था अलग-अलग सोच आ रही है बहुत टाइम हो गया है ठीके काम करो brother, मैं अभी-अभी जानवी के फादर से बात करके आ रहा हूँ वो कहना है कि मंतली 30,000 रुपे salary रहेगी तो okay है इसलिए इस रूट में टाइम वेस्ट मत करो उस रूट पर जाओगे तो काम हो जाएगा फिर ये जानवी आपकी हो जाएगी ऐसे वर्क आउट होगा क्या? 100% bro, all the best अगर बुरा ना लगे तो ये बुके में आज के दिन यूज़ कर लू प्लीज मुशे दे दो ना all the best, all the best brother thank you very much, thank you very much तुमने जैसा मुझे काया ना बिर देखना क्या होता है I love you जानवी all the best brother अरे, तुम उसके साथ क्या बखवास कर रहे थे? उसका style मुझे पसंद नहीं, इसलिए उसे अवाइड करती हूँ वो, उसने क्या किया फ्रेंड रिक्वेस्ट पेज़कर कुछ टाइम में मुझे प्रपोस कर दिया अरे यार, रॉंग रूट है ना चलो छोड़ो जानवी, वो दस महेंने तीन दिन तुमारे पीछे घुमा है वही टाइम अगर दूसरी जगा इंवेस्ट किया होता, तो अब तक बाप बन जाता मैंने जो आइड़े दिये, उससे उसका भला हो जाएगा, मैं अच्छे से जानता हूँ तभी तुम उसे नो नहीं कहोगी एट लेस्ट उसे तुम्हें प्यार करने के बाहने अच्छी नौकरी तो मिल ही जाएगी तो आई लव यू अब देखे भाई ये दोनों बहुत प्लोस प्रैंड्स है और ये अपनी दोस्त की बहन के साथ पिछले दो सालों से प्यार में है ये बात इसके फ्रैंड को नहीं पता ये दाड़ी वाला ब्याज पर पैसे देता है और उसे इसने उसके येरिय में पागल कुट्टे की तरह मारा है ये बात पलिस टेशन तक भी पहुँच गई लेकिन बात इतने नहीं है भाई कल रात को ही इन दोनों को डाइवर्ट करके अलुमिनियम फैक्टरी में लेकर जाओ उसी बीच रियल इस्टेट के आफिस को तोड़ दो बूला नहीं अपने आदमियों को कैटरिंग के युनिफार्म में ही जानी के लिए कहना इसकी वज़े से आटोमेटिक इन लोगों पर पुलिस केस रेजिस्टर होगा फिर उसके बाद इसे हॉस्पिटल में लाते वक्त इन दोनों की कहानी वहीं खतम कर दो अभी डाउट किस पर होगा उन लोगों का ओफिस तोड़ दिया गया इसलिए इन दोनों को बार दिया तो फिर देर किस बात की लग जाओ काम पे हाँ सर बूलिया ना सर पिछले दो घंटे से वह मेरे साथ ही तो है अच्छा अब उसने कंप्लेंट की है तो मुझे एक्शन लेना ही होगा तुम्हें काम करो अपने फ्रेंड को घर पे मत भेजना उससे को किसी सेफ जगह चले जाए ठीक है सर कि अरे क्या हुआ है कि अच्छ बताना क्या हुआ चली यह से चलते हैं क्या हुआ है अरे चल सोब लोग निकलता है जल्ले चलो अरे चलो अरे अरे चलो हुआ है अरे अरे ऐ कि अ लोग प्लान बना कर खुद इसे फसा रहे हैं उसी दिन उन्हें अरस्ट कराना चाहिए था तु बेकार में चुप रहा हमाँ नहीं यह उन लोगोंने नहीं किया हो तुम तुम्हारे ऐसे सोचने से नहीं चलेगा बोलो मा इस वक्त कहां है तू फ्रेंट्स के साथ भाहर हूँ मा बहन को लेकर घर आ जा थोड़ा काम है मा तो उससे जरूरी मेरा काम है मा वो तेरी मा मर गई बोलो तो भी नहीं आएगा क्या अब क्या हुआएगा घर में कुछ प्रॉब्लम है है मां कुछ अलग तरीकी से बोल रही है मेरे कहने तेक बाहर मत निकलना और तुम सब लोग मुझे इसके बारे में बता दे रहे ना फोन करके ओके बाई समझ के जाना कि जल्दी आओ क्या हुआ पता नहीं क्या हुआ है मां ने तुम्हें जल्दी लाने के लिए बोला है अब बोलो भाई निकला क्या अभी तक नहीं आया भाई आते ही बता देना हाँ ठीक है बाई हुआ ही है चलो हुआ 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 ह झाल झाल यह वो नहीं है रुक जाओ रुक जाओ छोड़ दो से हाँ ठीका भाई सारी बस तुम वह नहीं हो सॉली कुछ होड़ जाता तो कुछ हुआ नहीं ना हाँ जल्वे कहां चला गया वह हमेशा वो इसके साथ ही आता था ना अचानक मेरे दिल ने धड़कना बंद किया कौन थे वो लोग और हम पर क्यों अटैक किया था कि रो मत अनो कुछ नहीं हुआ ना अब डरो मत दरसल वो किसी और को मार ने आए थे और हम यह सब घर में मत बताना हम ठीक है फालतों में टेंशन हो जाएगी क्या हुआ माँ माँ बोलो माँ हेलो बोलो सोना कहां हो तुम मनी के रूम में अनु और महेश के प्यार के बारे में उसकी मा को पता चल गया है इसलिए सुरिया की घर में जगड़ा हो रहा है क्या अनु महेश के बीच में प्यार है क्या बात कर रही हो इसका मतलब तुमको भी पता नहीं है मैं तुम्हें बात में फोन करता हूं क्यों रहे तु अनु से प्यार करता है कुछ प्रॉब्लम होई क्या बोलना तुम अनु प्यार करते हो कि नहीं तेरे उपर किती उमीद रखेती मेले मुझे भी थोखा दे दिया तुमने फ्रेंड फ्रेंड बोलकर उसे सर पर बिठाया था ना तुने आप बता बताना मुझे मा ये बच जनरली बात कर रहे होंगे मा फोटो देखकर तुम्हें कोई गलत मैमी हो रही है ये फोटो देखकर नहीं बात कर नहीं हूं मैं इसके साथ काम करने वाली कॉसल्या ने बताया मुझे क्या ये जूटे पूछ इसे अनु देखो बेटी तुम अभी छोटी बच्ची हो वो अच्छा नहीं है उसने तुम पर जादू कर दिया है उसे छोड़ दो बेटी उसे छोड़ दो हां नहीं मा महेश और में पड़े लिखी होना अकल नहीं है तुझे वो सही नहीं है बता रही हूं सुन अगर तुझे उसे से शादी करनी है तो दोनों मेरा शाथ करके दोनों को जो करना है कर लो कर लो उस ओफिस को तोड़ने में मेरा कोई हाथ नहीं है सर मैं उस वक्त सूरिया के साथ था अगर आपको डाउट है तो से फोन करके आप कंफर्म कर लीजिए सर तुम्हारे फ्रेंट सूरिया नहीं तुम्हें अरेस्ट करने के लिए का तुझा बेटे रहो बिल्डर के ग्यान शेखर के रियल स्टेट आफिस में तोड़ फोड़ करने वाले महेश नाम के इस आरूपी को ये कोड़ 15 दिनों के लिए रिमान पर रखने का हुक्म सुनाती है तुम्हारे फ्रेंट सूरिया नहीं तुम्हें अरेस्ट करने के लिए का महेश को क्यों पुलीस से पकड़वा दिया ये सब क्या बोल रहा है तु ए इंस्पेक्टर से बात करते हुए मैंने तुम्हें देखा था महेश से मैंने ही प्यार किया है और उसे ये बताने से मैंने ही मना किया था अगर तुम्हें पसंद नहीं था तो मुझे बताना चाहिए था न मानते हैं कि उसने गलती की है लेकिन इसके लिए पहले उससे बात करनी चाहिए थी न और तुमने क्या क्या उसे गलत केस में फसा कर उसे बदनाम कर रहे हो यही है दोस्ती है उसने मेरी बहन से प्यार किया है उसी गुस्से से मैंने उसे पकड़वाया है तुम लोगों को जो सच है वो बोल बोल तो दिया ना तुम्हारी बातों में वो आ सकते हैं मैं नहीं तुमने एक बार मुझसे कहा था ना कि यदू और महिश के शादी करवाएंगे तो अच्छा रहेगा सच्छा ही क्या है बोलना अपने महिश को कोई जान से मारने की कोशिश कर रहा है ये क्या बोल रहा है तू? बोलना? कल रात को महिश को जान से मारने वाला कौन है ऐसा डाउट आया तो मैं जाकर दास से मिला बिना एविडेंस के हम लोगों ने कम्प्लेट नहीं किया है खुद देखो उसकी हरकत बोलो भी नहीं है मैं समझ किया उसके बाद दुरन मैंने इंस्पेक्टर को फोन किया बोलो तूरिया सर उस वीडियो में महिश नहीं है सर कोई सकेच बना कर मेरे फ्रेंड महिश को फंसा कर उसे जान से मारके केज दास परड़ाने की कोशिश कर रहा है सर आपको मेरे एक हेल्प करनी होगी सर इस केज में मेरे फ्रेंड को अरिस्ट कर लीजिए ये बात तुमने महिश को क्यों नहीं बता यार ताकि वो जेल में किसी को अपना दुश्मन ना बना ले उसे जेल से बहार आने में पंधरा दिन तो लगेंगे उतनी दिनों में हमें ये पता लगाना है कि ये सारा काम कौन कर रहा है उसे बचाना हमारी जिम्मेदर ही है सर उनसे हमने फ्लैट खरीदा था हलो बोलिये मैं त्री टाउन को इंस्पेक्टर हो चंदर शेखर बोलिये सर आखिर बात क्या है आप जगरूती नगर में अपार्टमेंट बना रहे हैं वहां मेरे फ्रेंड महेश ने एक फ्लैट खरीदा है उस मामले में मेरे दोस्त और आपके बीच जखड़ा हुआ था ऐसा सुना है तु बहुत गलत बात कर रहा है हमसे पंगा लिया तो आप थमकी दे रहे हो क्या तुम साधान रहना तुम्हारे फ्रेंड को जान से मारने का मेरा कोई मकसद नहीं है उससे डराने के लिए उस दिन ऐसा ही कह दिया था सच में मैं ऐसाद में नहीं हूँ सर मेरे केवे पाप की वज़े से ही मैं अपनी बेटी को खोचुका हूँ सर इसलिए कस्टमर के पास से लिया हुआ सबका एडवांस मैंने लौटा दिया है सेर मैंने कल तुम्हारे फ्रेंड को कॉल भी किया था फोन सिचव आ रहा था कि डाउट करने का कोई चांस ही नहीं है भाई सच में उसे अरेश्ट करवा दिया है वगवास बन कर यह सब जान बूच कर किया है मुझसे वो उसे कैसे बचाएगा मेरी प्लैनिंग में उसे फंसना ही पड़ेगा मैं लंच कैंटीन में ही कर लूँगी मुझे टिफी नहीं चाहिए कल से मैं देख रहे हूं कुछ ज्यादा ही जबान चल रही है तेरी तेरी जबान को काट डूँगी यह एड़ाइस है न करने के लिए बुलाया है क्या हुआ शादी की बात करते ही ऐसे खामोश क्यों हो गई मुझे देर हो रही है मैं चलती हूं बाए ठीक क्या हुआ भावी यह तनी उदास क्यों लग रही है उसका चेरा हमेशा ऐसे ही रहता है आप बैठिये ना हम लोग 12 गंटे बहाँ पहु अरे इडियेट तुम लोग अनु को यहापर क्यों लेकर आए यह लोग नहीं लाए हैं मैं खुद आई हूं ऐसा नहीं है अनु बेल के लिए अपलाई किया है दो-तिन दिन लग जाएगा उन सब में यह तुमसे मिलना चाहती थी इसलिए उसके बहन को प्यार करने के वज़े से अपने दोस्त को उसने जैल भीज़वाया है कॉलोनी के सब लोग यहीं समझते हैं लोगों के इसी सोच को ही हम अपने प्लान का हिस्सा बनाएंगे क्या प्लान है भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा है चानवी पागल हुआ जा रहा हूं मैं कॉलोनी में सब लोग ऐसा समझ रहे हैं कि मैंने ही महिश को अरिस्ट करवाया है घर में मेरी बहन मुझे दुश्मन के लिए की तरह देख रही है सिच्वेशन जाने बिना ही मेरी माँ आनू की जल से जल शादी करवाने की कोशिश कर रही है अभी एक हफता बाकी है एक एक दिन निकल रहा है और ये सोचकर डर लग रहा है कि मैं मैश को नहीं पचपाऊंगा हेलो सर हाँ बूलिए सर हाँ स्टेशन आता हूना सर ठीक है सर ये है ये नहीं सर ये ये भी नहीं सर और ये नहीं सर ये भी नहीं है इन मैंसे कोई नहीं है सर ये सब जो तुमने देखा वाईजक, चित्तूर, विजयवाड़ा, कडपा डिस्टिक के थे कल सुबा तक हैदराबाद से अक्यूज की लिस्ट आ जाएगी मेल आते हैं मैं कॉल करूँगा ठीक है सर ठीक है सर ठीक है सर धे Κल की अक्यूज लिस्ट में अगर वो नहीं मिलेगा तो हम दो क्या करेंगे कल की लिस्ट में भी बोलोग पक्का नहीं होंगे अ, अगर अईसा है तो हम दो कैसे पकड़ेंगे उसे ए उन्लोग ने मुझे महेश समझ कर अटैक किया था तो उसे एक हफ्ता पहले उसका हर मूमेंट देखकर उसका स्केच बनाकर मारने के लिए आया था अगर मेरा गिस करेक्ट है तो हम उन्हें पकड़वाएंगे इस डर से वो हमारा पीछाद जरूर करते होंगे अभी भी वो लोग हमारे पीछे हो सकते हैं अभी अगर करता करते हैं आगर करते हैं इसका स्केच को स्केशा मेरा खिवNetर स्केशा मेरा बंदाएंगे पर हमारा से वोो हमारा गिछे हो और इसले जसार छॉप स्चेशं कि हो मेरा थास सुर्या इस वक्त तुम्हें एक्जेक्ट्ली कहां पर हो जगदंबा सेंटर की तरफ ज़ा रहा हो सर्ट जगदंबा सेंटर की तरफ चलो कि हयाई Imperator कैसे हो बरदर कहां चले गया थे बरदर भाई आपको पता है मैं उस दिन आपका नमबर लेना भूल गया था उन्होंने नहीं दिया आपके नमबर के लिए डारेक्ट चैनल तक गया था वह लोग भी नहीं दिया ब्रदर ब्रदर आपने मेरी जान बचाहिए प्रदर मेरी बीवी ने कहा कि आपको एक दिन घर पे बुला के खाना खिला हूं अब इतना तो कर सुर्या कहा हो मैं सिगनल के पास ही हूं सर वो लो कहां पर है सर वो एक्जैक्ली मेरे पीछे ही है सुर्या हाँ सोमनी के बाज़ों मेला दिख गए मुझे तुम आगे बढ़ते रहो मैं पीछे पीछे पीछातू ओके सर प्रेडिया ना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बाने कर दोने हना न कि और भाने कि और अज sourd अ बाई थी एंड एल रा रजब वजए उन्ट की सरदाद। वो बाई पुम्हान अजया हुआ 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 है आई भाही बाग अजया हुआ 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 है भाही जब सब्सक्राइब तो नर्मत वही है सर, लगता है काम हो गया, बोलो सामभा, भाई एक छोटी सी प्रोब्लम आ गया, अब क्या हो गया, दरसल बात ये है, मेरा प्लाइन फेल हो गया, मेरे एक आदमी को पुलिस वालों ने पकड़ लिया है, पुलिस वालों ने, हाँ भाई, देखो सामभा, जो भी है तु करने चाहिए नहीं बाई आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी वह सब मैं समाल लूँगा बस इंक्वाइरी करने वालों को थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा फिर सबसेट हो जाएगा कोई प्रॉब्लम है क्या देखो बार बार एक ही बात बोलकर मेरे स्तबर की इमतहा मत लो इमानदारी के साथ बता दो नहीं तो लाठी को काम में लाना पड़ेगा सर आपके किसी भी बात का जवाब मेरे पास नहीं है आप बेकार में मुझे टॉर्चर कर रहे है सुरिया वो एक ही बात दोर आए जा रहा है मुझे अब दूसरा तरीक अपनाना पड़ेगा चीके टाइम होगे तुम लोग जाओ सर कोई बात नहीं हम लोग यहीं बेट कर लें ने ने जाओ सुबह आ जाना सर ए चलते हैं ना चाले यार हैसाई साब सब देख लेंगे तू चिंता मत कर चल सुबाएंगे हलो मैंने अल्रेडी धामुदर को बता दिया है मडर नहीं करना है बोला है सर उसने उसे बहुत कन्वेंस किया साबने वाली पार्टी मना कर रही है न तो तू करने के जित क्यों कर रहा है समझ ना बाई काम आज हो जाएगा अभी कोई प्रब्लम नहीं है है बोल रहा हो ना मेरी बाद समझ में नहीं आती उर्टा जवाब देखा मुझे जितना बोलता हो तना कर तेरे कहने पर इतनी आसानी से उसे छोड़ दूंगा दस बीस लाग का काम समझाए क्या इसे पूरी जिन्दगी की कमाई का सवाल है ये मेरे सर आपको चिंदा करनी की ज़रूरत नहीं है मैंने सब सेट कर दिया मिनिस्टर के आउडिट के लिए आप दूसरी जिगे चले जाएए मैं आपको दो दिन में कॉल करूँगा और अगर कोई ड्रामा करने की कोशिश की ना होगे सर मैं आपको बाद में कॉल करता हूँ है अगर आजा सुरिय बहुत बड़ा जिद्धी है वो कानून की एक एक किताब पढ़ रखी है उसने एक शब्द मुझे नहीं निकाल रहा है समझ में नहीं आ रहा है क्या करूँ अच्छा सर उसने कारून के कौन से पॉइंट पर बात की सर सर आपने मुझे बिना किसी सबूत के अरेस्ट कर लिया है और लगातार मुझे टॉर्चर कर रहे हैं मैं कंप्लेन करूँगा कि आप मेरे साथ होमो सेक्स करने की कोशिश भी कर रहे हैं इसके साथ भेज दीजे ये उसे नया करून सिखा देगा कर रहे हैं कर रहे हैं पुलिस टेशन में इंटरोगेट करने की वज़े से ही तुन्हें होमो सेक्स करने की कोशिश की ऐसी कंप्लेंट करेगा पुलिस वाले तुछ पर डाउट करके तुछे ले गए हैं बाद में तेरी कोई गलती नहीं तो तुझे रिलीज कर दिया उसके बाद तु बैंगलूर चला गया ना अब भी मेरा फ्रेंट तेरे फून के साथ बैंगलूर हैवे पर है ठीक आने वाले 20 मिनिट में वो तेरे सिमकर्ड को कट करके फैंक देगा पुलिस रिकॉर्ड में रहेगा कि तु बैंगलूर ही गया हुआ है अब ही तुझे चांद से मार कर यहां दफना दूगा तो पूछने वाला कौन रहेगा अब पता मेरे फ्रेंड को कौन मारना चाहता है बॉद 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 चलो बॉद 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 घूड़ा भॉद बॉद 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 उने फ्रेंड को कुमारना चाहता है भॉद क्या जानना है तुझे क्या जानना है तुझे मेरे फ्रेंड को क्यों मारना चाहते हो तेरे तेरे फ्रेंड को मारेंगे तो हमें क्या मिलेगा तेरे फ्रेंड के पास है ही क्या कुछ नहीं हमारा टार्गेट तेरा फ्रेंड है ही नहीं तो फिर कौन है कैसे बताऊं तुझे एक साल पहले कांधी प्रतिमा के पास एक्सिडेंट हुआ था एक कलेक्टर मर गया था याद है और उसी एक्सिडेंट में एक और मौत होई थी एक तहसिलदार भी मरा था वो तहसिलदार कैसे मरा किसने मारा किसी को भी उसकी मौद के बारे में जानने में कोई दिल्चस्पी नहीं है जब कि उस कलेक्टर की मौद की बहुत चर्चा हुई वो सिर्फ हमारा मोहरा था हमारा असली टागेट वो तहसीलदार था वरना कलेक्टर को कौन मारने चाता वैसे ही तेरा फ्रेंड सिर्फ एक मोहरा है टागेट नहीं तो फिर कौन है तेरी बेहन तेरी बेहन मेरी बेहन यास मेरी बेहन ने क्या किया है क्या गुंदी है उसकी मेरी बेहन को क्यों मारना चाहिए बोलो तेरी बेहन की वैल्यू कितनी है तुझे पता है 50 करोड 50 करोड 10-15 लाग के लिए किसी को मार देंगे तो हमें 50 करोड कौन देगा 50 करोड हम छोड़ दे क्या उस रात अगर तू नहीं आया होता ना तम दोनों को मार देते मगर तू वहाँ पर आ गया तू ने हमारा प्लान पूरा परवाज कर दिया मेरी बहन को मारेगा तो 50 करोड कौन देगा मेरी बहन को मारेगा तो 50 करोड कौन देगा तुझे जान भी लेगा तो क्या कर लेगा तू अल्रेडी तेरे फ्रेंड और तेरी बहन की डेट फिक्स हो आज के दिन वो दोनों मरने वाले हैं अगर बचा सकता है तो बचा ले मा मैं बात में फोन करता हूँ अरे तेरी बहन और महेश आज रजिस्टर मेरेज करने वाले हैं अगर ऐसा हुआ ना तो तो मुझे जिन्दा नहीं देख पाएगा कोशल्या ने बताया कि महेश को कुछ देर पहले बेल मिल गई है अनू और महेश भाईया रजिस्टर आफिस में शादी करने वाले हैं कौन से रजिस्टर आफिस दिदी द्वार का नगर ठीक मैं देख लूँगा दीदी मैं सब कुछ संभाल लूँगा तू क्या संभालेगा तेरी बेहन की रजिस्टर मेरीज नहीं हो पाएगी क्योंकि उसके पहले मेरा भाई उसे मार देगा जा अब तक कोई नहीं है भाई क्या करूं आते ही फोन करना तुमारे भाई से नाराज होने के हमारे पास कोई वज़े नहीं है तुमारे भाई ने जो किया वो बिल्कुल सही किया देखो चाहे कुछ भी हो जाए तुमारे घरवालों की मरजी का हम वेट करेंगे लेफ्ट में चाहिए लेफ्ट में लेफ्ट क्यों दौर का नगर दौर का नगर तो तो यहां आने के बाद उसे पता चलेगा तो सब करबड़ो जाएगा पहले उसे कंविंस करो ठीक है मैं कर दी हूं किसने फून किया था शीनु क्यों किया ऐसा बोल सर गलती हुई सर पूछ रहा हूं तुस्से पता इस अधार नेरी गाड़ी को फोका है तुमें तेरी हमद कैसे हुई सर गलती हुई सर मने क्यों रहे हुई सब्सक्राइब वे भिए ने कुछ आझ जूसरा हुआ झूर cigarette र्रॉज को जूर्डराज्याम सूर्य आ रहा है उसे किसी ने पता है तुम चूपी है हम लोग जिस काम से आये हैं उसे नहीं पता होना चाहिए मैं मैंनेज कर लूँगा है महेश और अनु कहा है महेश मुझे क्या पता उसके बारे में तुझे पता है उन दोनों की लाइफ खत्रे में प्लीज बताओ पता है तो बता वो लोग अभी तक नहीं आये हैं क्या हुआ यार अनु मेरा फोन नहीं उठा रही है तू अपने फोन से एक बार फोन कर अनु का फोन स्विच आ रहा है एक बार महेश को ट्राइब कर जिस नमबर से आप संपर कर जाते वह इस वक्त पर है महेश का नमबर भी सिच आफ आ रहा है है हाँ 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 बोलो महान है ऐसा है उसे अंक्वारी रूम में बैठाओ मैं भी आता हूं सूरिया इन सभी प्रॉब्लम की जड़ में है सामभा शिव मैं शामभा शिव को दामुदर के वज़े से जानता हूं उस दिन पहली बार ही मैं उसे मिला था ठीक है पर बाद में बात करतो नमस्ते भाई नमस्ते यह वही सामभा है जिसके बारे में बताया था नमस्ते सामभा सर की बेटी को मेडिकल में एक सीट चाहिए यह काम तुझे ही करना है उसमें एक प्रॉबलम है रामचंदर कॉलेज में 37 सीट सी हैं मगर मेरी बेटी का 38 रैंक आया है उन 37 में से किसी ने अपने नाम वापस लिया तो मेरी बेटी को सीट मिल जाएगी इसमे कोई राष्टा है तो देखो ना कि सर आपकी बेटी को एमडी की सीट चाहिए ना मैं करवाऊंगा हो जाएगा भाई ठीक है तुम ने के बारे में मैं देख लूँगा सर सामभा सर जा मैं चलता हूँ केवल इस रड़की को मारने से काम नहीं होगा बलकि ये मर्डर मेडिकल सीट के लिए नहीं किसी और वज़े से हुआ है ये प्रूफ करना है हमें इसलिए लड़की के साथ इस लड़के को मारेंगे तो डाउट रियल स्टेट वाले पर जाएगा बस इंक्वाइरी करने वालों को थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा अच्छा अभी तु फसेगा करके तु खुदी आकर सरेंडर हो रहा है ना सच बता पैसा रहेगा तो कुछ भी कर सकते हो क्या एंजिनियरिंग सीट्स खरीदोगे डॉक्टर की सीट खरीदोगे तुम्हारे बच्चों को पढ़ाई आती हो या ना आती हो अपने प्रिस्टिज के लिए उन्हें डॉक्टर या इंजिनियर बना दो गए इतना ही ना सर आपकी बेटी के कट आउफ मार्क्स भी नहीं है इसका मतलब उसमें डॉक्टर बननी की योगयता नहीं है सर इतनी छोटी सी बात आपको समझ में क्यों नहीं आती है ठीक है सर समझे कि आपकी बेटी डॉक्टर बन भी गई तो कल आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप अपनी जान अपनी बेटी के हाथ में रख सकते हो क्या सर हम जैसे मिडल क्लास लोग छोटे से पेंस से लेकर बड़ा टीवी भी हम गैरेंटी लेकर ही खरीदते हैं सर हमारी सोच ऐसी ही होती है लेकिन डॉक्टर के पाँ जाओ तो ऐसा नहीं होता हमारे पाँ जितना है सामने वाले की चान बचाने के लिए हम सारा का सारा दे देते हैं सब कुछ लुटा देते हैं डॉक्टर का मतलब बिजनिस नहीं है सर, जान का मामला होता है, वो भगवान के समान होता है, उसे क्यों बिजनिस बना रहे हो सर, आप जैसे लोगों के वज़े से ही अपने देश में 53% नकली डॉक्टर्स पैदा हो रहे हैं, ऐसे डॉक्टरों के वज़े से ही मेरे पिताजी कि इस आइडी प्रूफ से रूम बुक करो ठीक है सर कि बॉड़ी रात को बारे बज़े लेके आते हैं डरना मत जबाए रात कि बॉड़ी और जो झाला त्रे आते हैं डर आते हैं डरेती आते हैं हाँ भाई यहां सब रेडी कर दिया है हम लोग उधर ही आ रहे है ठीक है जल्दी हाँ भाई इंतिजार कर रहे है उस नंबर को ट्रेस करो सर्थ बालनगर का लोकेशन देख रहा है सर्थ तुम लोगों को मेरी जान चाहिए ना मैं तुम्हारे सामने मुझे खत्म कर दो पर इसे छोड़ दो तेरे लिए वो नहीं बे उसके लिए तो तू मरने वाला सूर्या के फ्रेंड महेश के जेल से आते ही महेश और सूर्या की बहन को किड्नाप करके अपने गोदाम में फासे लगा कर मार डालो और लाशों को सब्तगिरी लॉज में लटका दो वहाँ पर क्यों? बात समझो उन दोनों के प्यार को घर वाले नहीं मानें इसलिए उन्होंने सुसाइड कर लियो अजवबगा ही जाफ नहीं मात लोदाू बाईया मोव अनू कोई भी नहीं ही देगा बाईया हैंड्स अप बिला तो शूट कर दूंगा ना मुणमा शुटा हास पिस थी जैसा थे भी कोई बात नहीं मैंश्य उसे गल्ती हो गए कुछ नहीं होगा सुर्या से चले जाओ गौध्स चलो चलोज़स चल दिकलो यहांश अनू सुर्या से जल्डी या जल्डी या आई ये बद्रा झाल घंट एह खो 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 और आ से लाइ ईतला ईतल उतल झाल चाल झाल उत constitu उतल झाल कि अधर इधर इधर कर दो अधर कहा चलिए वो लोग बाग गया है वो लोग भाई कि अधर प्रदर मैंने कौन सी गल्ति किया रदर आप ही बोलो ना सिस्टर एक बार घर में खाने के लिए बुलाया है वह क्या गलात है मेरी सिच्वेशन तुम ही क्या पता मुझे उसे कोई मतलब नहीं है बस तुम कल मेरे घर पे खाने के लिए आ रहे हो प्रोमिस करो तुम रिक्षा में बटो मैं मैं तुम्हें राचे में सबता दाओ जलो जली बुली दिने कहमत बरदर रहा है त मुरतर बुल्लामार यह क्या कर दिया यह… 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 यह यह! युछ यह-ख… सब्सू मुछ मुछ क् Tetraक झाल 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 प्रखरּ Im अँजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज prevention लो भो Äे झां लो 我 लो लो कर दो ... कर दो क leads प्यांक में हो और एष ... और एए एाए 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 हु कर दो कि अंगरे कि अजिए अजिए दोला खाले कि अजए और कि अंटाने अजए भादे सीरानी अजए फर्टार अजए इन आजे नहा हैं झाल, चाल मुझे चाल मैश, माल मैश, मैंश, मैंश, जाल मैंश, मैं बाल जुर्ण मैंन जुर्ण झाल मैं प्याइ चुर दोजे? चुर दो आया, चुर दे घड़िया अ झा खाल बहल हुआ कर्मार्ण महेश कैसा है मां महेश इधर है उसे इधर बुला मांता हूँ कि उसे गुस्सा बहुत आता है लेकिन वह बहुत अच्छा आद्मी है मां किसी अच्छे बात के लिए गुस्सा होना गलत बात नहीं है मां मां अनु का पीजी खत्म होते ही वो गाउं जाकर सर्विस करना चाहती है पैसों की इच्छा ना रखने वाला ही उसकी इच्छाओं को समझ सकता है मां मुझे पूरा भरुसा है मां महेश अनु की साथ रहेगा तो वो दोनों हमेशा खुश रहेंगे कुछ दिन पहले मेडिकल सीट के लिए किडनाप करके हत्या करने के जुर्म में अरेस्ट किये गए औरिटर रामनाथ और शम्बा शिव को हाई कोट ने अपराधी करार दिया है करते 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 हैं करता दो श边 करते कर दो अले-अले, क्या हुआ, मेरी गुरिया रो रही है, क्या हुआ, माने मारा, वो दे ना जानवी, ओ जानवी, देखो, अनू महेश, उन दोनों के एक छोटी बीड़ी, वो पकड़ो इसे, हलो, हलो, बोलना, का है तु, अरे, यास दिया का बड़्डे है ना, हम सा मंदीर में आये हैं, ठीक है, घर आने के बाद फोन करना, अब क्या हुआ, फिर से कोई प्रॉब्लम हुई क्या, वो क्या है कि, सोमवार के दिन सामा जेल से छूट कर आ रहा है, बा आने के बाद उसका पहला टारगेट, वो तुझे ही बनाने वाला है, वो मेरा कुछ नहीं कर बाएगा, क्योंकि सूर्य अब भी मेरे साथ है, झाल, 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